हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है और आज का जो हमारा लेक्चर है वो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज हमारी इस लेक्चर सीरीज़ की हाफ सेंचुरी मुकम्मल हो चुकी है। मतलब चैप्टर नंबर 50 आज हम डिस्कस करेंगे और इसके अंदर हम क्या काम करेंगे, देखो Working With Single And Multiple CheckBoxes In ASP.NET Core 6। भाई देखो, अक्सर जब भी हम फॉर्म्स के साथ काम करते हैं asp.NET Core में, तो हमें वहाँ पे सिंगल checkbox और multiple checkbox के साथ काम करने की ज़रूरत पड़ती है। मतलब हमें सिंगल चेक्स बनाने की ज़रूरत पड़ती है और उसका डेटा गेट करने की ज़रूरत पड़ती है, और फिर multiple checkboxes किस तरह से बनाते हैं और उसकी सिलेक्टेड checkboxes किस तरह से गेट करते हैं उनकी वैल्यूज़, तो वो सारी चीज़ें हम आज के इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। तो भाई वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा चैप्टर नंबर 50 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, Working With Single And Multiple CheckBoxes, तो बगैर टाइम वेस्ट किए जंप करते हैं अपने विजुअल स्टूडियो में। यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो सबसे पहले न्यू प्रोजेक्ट बनाते हैं, यहाँ पे क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट, और यहाँ पे देखो रिसेंट प्रोजेक्ट टेम्पलेट्स में से मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ ASP.NET Core Web App MVC। आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो, मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं और फिर देखो इसका नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ checkboxes ASP Core 6, ठीक है। और यहाँ पे आके नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, .NET Core 6 हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। सबसे पहले मैं इसके कंट्रोलर्स के अंदर चलता हूँ, ठीक है। होम कंट्रोलर में जाते हैं, ठीक है। देखो ये होम कंट्रोलर आ गया और इसके अंदर आप देखो आपको एक इंडेक्स का एक्शन मेथड नजर आएगा। इसका व्यू भी पहले से क्रिएट हुआ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ व्यूज़ के फोल्डर में, होम के अंदर, और यहाँ पे देखो इंडेक्स का व्यू भी हमारे पास यहाँ पे क्रिएट हुआ हुआ है, ठीक है। तो भाई देखो अब सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा, मैं सिंगल checkbox के साथ किस तरह से काम करते हैं वो आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे आ जाओ। सबसे पहले मैं अपने मॉडल्स के फोल्डर के अंदर यहाँ पे देखो एक क्लास ऐड करता हूँ, मॉडल क्लास। इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाते हैं और यहाँ से मैं एक क्लास सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। और इस क्लास का मैं यहाँ पे नाम रख रहा हूँ व्यू मॉडल, ठीक है। आप कुछ भी नाम रख सकते हो, मैं इस क्लास का नाम रख रहा हूँ व्यू मॉडल। ऐड करते हैं। तो अब सबसे पहले मैं इसके अंदर एक प्रॉपर्टी ऐड करता हूँ और ये प्रॉपर्टी होगी बुलियन प्रॉपर्टी होगी, ठीक है। पी आर ओ पी लिख के टैप टैप किया, इंटीजर हटा के मैं यहाँ पे बूल लगाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इस प्रॉपर्टी का जो नाम है वो मैं यहाँ पे कह देता हूँ, देखो एक्सेप्ट टर्म्स। आपने अक्सर checkbox देखा होगा आई एक्सेप्ट द टर्म्स का, क्या आप उसके ऊपर चेक लगाते हो और उसके बाद अपना फॉर्म सबमिट करते हो, ठीक है। तो उसी के लिए मैं यहाँ पे एग्जाम्पल यूज कर रहा हूँ, ठीक है। और ये बुलियन है, मतलब ट्रू या फॉल्स इसके अंदर स्टोर होगा, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पे होम कंट्रोलर के अंदर, ठीक है। और ये जो इसका इंडेक्स एक्शन मेथड था इसके अंदर अब मैं यहाँ पे काम करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बनाता हूँ, ठीक है। उसका नाम मैं रखता हूँ मॉडल, और इसके अंदर यहाँ पे ये वाली जो मैंने अभी मॉडल क्लास बनाई है जिसका मैंने नाम क्या रखा है व्यू मॉडल, इसका मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, ठीक है। देखो व्यू मॉडल, इसका मैंने यहाँ पे इस तरह से ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, और यहाँ पे एंड में सेमी कॉलन। और देखो ये वाली जो मॉडल क्लास है इसका रेफरेंस आपको यहाँ पे टॉप पे ऐड करना है, आपको नजर आ रहा होगा। अगर आप ऐड नहीं करोगे तो इस पॉइंट पे आपके पास एरर आएगा, ठीक है। और अब देखो इसके अंदर जो मैंने एक प्रॉपर्टी बनाई थी जिसका नाम क्या रखा था, यहाँ पे देखो एक्सेप्ट टर्म्स, इसके अंदर मैं डिफॉल्ट वैल्यू यहाँ पे पास कर देता हूँ फॉल्स। फॉल्स क्यों मैंने पास किया, क्योंकि भाई देखो मैं चाह रहा हूँ कि जब मेरा checkbox फर्स्ट टाइम लोड होगा ब्राउजर पे तो वो बाय डिफॉल्ट अनचेक होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको क्या वैल्यू पास कर दी, फॉल्स। और यही जो हमारे पास व्यू मॉडल का ऑब्जेक्ट बनाई मैंने कहाँ पास कर दिया, मॉडल में। और अब यही मॉडल मैं पास कर देता हूँ अपने व्यू को, कौन से वाले व्यू को, इंडेक्स वाले व्यू को, ठीक है। तो इंडेक्स वाला व्यू यहाँ पे बना हुआ है तो यहाँ पे आते हैं। तो सबसे पहले इस व्यू को मैं बाइंड करवाता हूँ अपनी मॉडल क्लास के साथ। कैसे बाइंड करवाओगे, यहाँ पे आपने मॉडल की डायरेक्टिव यूज करनी है, ठीक है, इस तरह से। और हमारे प्रोजेक्ट का क्या नाम है, यहाँ पे देखो check boxes A S P core 6, और उसके बाद मॉडल्स का फोल्डर है और उसके अंदर हमारे पास ये व्यू मॉडल की क्लास जो मैंने यहाँ पे बनाई है, ठीक है। तो अपने इस व्यू को मैंने इस मॉडल क्लास के साथ क्या कर लिया, बाइंड कर लिया। अब नीचे आ जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब मुझे checkbox बनाना है। तो भाई देखो checkbox को लेने के लिए मैं बूटस्ट्रैप का checkbox यूज करता हूँ, मतलब ऐसा checkbox यूज करता हूँ इसमें बूटस्ट्रैप की क्लासेस लगी हुई हैं। तो मैं बूटस्ट्रैप की वेबसाइट पे आ जाता हूँ, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे गूगल पे आ गया हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ बी एस फाइव checkbox, आपको नजर आ रहा होगा, एंटर करते हैं। देखो उसकी पहली पहली वेबसाइट आपको नजर आ रही होगी चेक्स एंड रेडियोज, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। वेबसाइट ओपन हो गई, स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आ जाओ। यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा है ये डिफॉल्ट checkbox, ठीक है, इसका कोड ये वाला है, ठीक है। यहाँ से मैं ये कोड कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे आके मैं इसको नीचे पेस्ट करता हूँ और कंट्रोल के कंट्रोल डी करके मैं इसको ब्यूटीफाई कर देता हूँ, ठीक है। तो भाई देखो अब ये वाला जो आपके पास checkbox है इसको मुझे बाइंड करवाना है यहाँ पे किसके साथ, ये जो हमारी व्यू मॉडल है इसकी ये वाली जो प्रॉपर्टी है इसके साथ बाइंड करवाना है, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो ये आपको इनपुट नजर आ रहा है, ठीक है, इसकी टाइप checkbox, तो यहाँ पे आ जाओ एंड में, ठीक है। देखो ये जो आईडी और वैल्यू है ना इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ और इसके अंदर आपको पता है हम एक एट्रीब्यूट यूज करते हैं जिसका क्या नाम है ए एस पी फॉर, बाइंड करवाने के लिए अपनी मॉडल प्रॉपर्टी के साथ। तो मॉडल प्रॉपर्टी का क्या नाम है यहाँ पे देखो एक्सेप्ट टर्म्स, इसके साथ मैं यहाँ पे इसको बाइंड करवा देता हूँ, ठीक है। और नीचे आ जाऊँ, यहाँ पे इसका जो लेबल है इसके अंदर यहाँ पे मैं टेक्स्ट पास कर देता हूँ, ठीक है, हार्ड कोड कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे कहता हूँ आई एक्सेप्ट द टर्म्स, ठीक है, सही। तो अब इसको सेव करते हैं और इसको रन करता हूँ, उसका यहाँ तक मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। तो ये देखो एप्लीकेशन रन हो चुकी है और यहाँ पे देखो आपको checkbox नजर आ रहा है। बाय डिफॉल्ट ये क्या है, फॉल्स है, मतलब अनचेक्ड है। जैसे आप इसको चेक करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब बिल्कुल सही तरह से काम कर रहा है यहाँ पे। लेकिन भाई यहाँ पे देखो अभी ये जो आई एक्सेप्ट द टर्म्स था, ये जो टेक्स्ट था, ये मैंने यहाँ पे हार्ड कोड किया था। हार्ड कोड मतलब यहाँ पे मैंने मैनुअली इसको इस तरह से यहाँ पे राइट कर दिया था। लेकिन हम ना यहाँ पे एक दूसरा काम कर सकते हैं। वो क्या काम कर सकते हैं, यहाँ पे आ जाओ व्यू मॉडल के अंदर। यहाँ पे देखो मैं एक दूसरी प्रॉपर्टी बनाता हूँ इस checkbox के टेक्स्ट के लिए। तो पी आर ओ पी लिख के टैप टैप करते हैं और इसकी जो डेटा टाइप होगी वो यहाँ पे मैं कहता हूँ स्ट्रिंग, और इस प्रॉपर्टी का जो नाम होगा वो मैं यहाँ पे कहता हूँ टेक्स्ट।
किसके टेक्स्ट की बात कर रहा हूँ, ये जो checkbox मैंने बनाया उसके टेक्स्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे मैंने ये प्रॉपर्टी बनाई, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो जहाँ पे मैंने ये अपना ये ऑब्जेक्ट बनाया था व्यू मॉडल का, और एक्सेप्ट टर्म्स के अंदर यहाँ पे देखो मैंने फॉल्स इनिशियलाइज किया था, तो यहाँ पे मैं कॉमा लगाता हूँ और अब यहाँ पे मैं टेक्स्ट की ये प्रॉपर्टी यूज करता हूँ और इसके अंदर मैं यही डिफॉल्ट वैल्यू सेट कर देता हूँ, क्या, आई एक्सेप्ट द टर्म्स, मतलब ये जो टेक्स्ट था वो मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अपने इंडेक्स के व्यू में चलता हूँ और यहाँ पे देखो अब ये जो आई एक्सेप्ट द टर्म्स मैंने हार्ड कोड किया था ना, इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और मैं यहाँ पे मॉडल का कीवर्ड यूज करता हूँ। ये मॉडल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हमारी व्यू मॉडल क्लास को, और यहाँ पे मॉडल डॉट यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ टेक्स्ट। मतलब यहाँ पे देखो अब ये जो मैं इस checkbox का टेक्स्ट डिस्प्ले करवा रहा हूँ ये डायनेमिकली डिस्प्ले करवा रहा हूँ। इसका फायदा क्या भाई, हो सकता है कि आपके पास multiple checkboxes हों तो उसका टेक्स्ट अगर आप यहाँ पे हार्ड कोड नहीं करना चाह रहे तो वो आप डायनेमिकली भी यहाँ पे गेट कर सकते हो इस तरह से, जिस तरह से मैंने यहाँ पे किया, ठीक है। तो अगर रन करके दिखाऊं रिजल्ट आपको सेम मिलेगा, रिजल्ट में कोई डिफरेंस नहीं होगा। तो यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा है अब ये जो checkbox है और इसका जो टेक्स्ट है ये डायनेमिकली हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। डायनेमिकली मतलब इसको मैंने बाइंड किया है इसकी प्रॉपर्टी के साथ और कंट्रोलर में इसकी वैल्यू सेट करवाई है। तो इसी तरह यहाँ पे जब मैं अपनी एप्लीकेशन रन करूंगा तो रन टाइम पे हमें इसकी बाइंडिंग यहाँ पे नजर आएगी, ठीक है। और अब देखो ये जो आपके पास checkbox नजर आ रहा है, अब मैं इसको सबमिट करता हूँ और इसका डेटा आपको गेट करके दिखाता हूँ, मतलब ये ट्रू है या फॉल्स है इसको हम यहाँ पे गेट करके दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे चलते हैं अपने इंडेक्स के अंदर, ठीक है। और देखो यहाँ पे अब मैं इसको फॉर्म के अंदर रखता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने अभी तक इसको फॉर्म के अंदर नहीं रखा था, इसको फॉर्म के अंदर रखते हैं, ठीक है। इसका क्लोजिंग मैं यहाँ पे आके इसको नीचे पेस्ट कर देता हूँ। और अब इस फॉर्म के बारे में मैं बताऊंगा कि इसको मुझे कहाँ पे सबमिट करना है। तो सबसे पहले मैं इसको कहता हूँ कि ये कौन से कंट्रोलर के पास जाएगा, ये जाएगा हमारे होम कंट्रोलर के पास, और होम कंट्रोलर के कौन से एक्शन मेथड के पास जाएगा, इंडेक्स के पास जाएगा। और जो यहाँ पे मैं मेथड यूज़ करूँगा वो कौन सा होगा, पोस्ट, ठीक है। ये मैंने स्पेसिफाई कर दिया। और अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक सबमिट बटन बनाता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक बी आर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे देखो इनपुट यहाँ पे यूज़ करता हूँ और उसके बाद टाइप हम यहाँ पे इसकी कर देंगे सबमिट, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इसकी वैल्यू भी मैं यहाँ पे कह देता हूँ सबमिट, ठीक है। और इसकी जो बूटस्ट्रैप की क्लास है वो मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ बी टी एन, और यहाँ पे मैं कहता हूँ बी टी एन सक्सेस, ठीक है, सही है। तो अब जब मैं सबमिट करूंगा तो उसके लिए मुझे यहाँ पे अपने कंट्रोलर के अंदर मुझे एक इंडेक्स का H T T P post version बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करता हूँ, इसको यहाँ पेस्ट करता हूँ और इसका नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ इंडेक्स, ठीक है। और इसके टॉप पे यहाँ पे मैं एच टी टी पी पोस्ट लगा देता हूँ ताकि जब मैं अपना फॉर्म सबमिट करूँगा तो रिक्वेस्ट यहाँ पे आएगी, ठीक है। वो जो भी डेटा है checkbox का, ठीक है, वो गेट कहाँ पे होगा, यहाँ पे देखो ये जो व्यू मॉडल मैंने बनाया था, ठीक है, इसका यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूँ और इसका मैं नाम यहाँ पे रख देता हूँ फॉर एग्जाम्पल डेटा, ठीक है। तो जो भी डेटा है वो यहाँ पे आके क्या होगा, स्टोर होगा, ठीक है। और अब देखो इसका डेटा मैं यहाँ पे गेट किस तरह से करूंगा, देखो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ, मैं यहाँ पे क्या देता हूँ वैल्यू, और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं पास करता हूँ ये जो डेटा है ऑब्जेक्ट हमारे पास पैरामीटर, इसका यहाँ पे मुझे क्या गेट करना है, देखो एक्सेप्ट टर्म्स मतलब ट्रू या फॉल्स गेट करना है या फिर टेक्स्ट गेट करना है, मतलब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या गेट करना चाह रहे हो।
मैं कहता हूँ एक्सेप्ट टर्म्स वाली जो प्रॉपर्टी थी जिसके अंदर बुलियन वैल्यू थी वो मुझे यहाँ पे इस तरह से गेट करनी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं एक ब्रेक पॉइंट लगाता हूँ और इसका रिजल्ट दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या स्टोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आके इसको रन करते हैं, इसका रिजल्ट देखना। तो ये देखो रिजल्ट आपको नजर आ रहा है। और अब देखो अगर मैं यहाँ पे I accept terms के ऊपर चेक लगाता हूँ और सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ अपने विजुअल स्टूडियो में। तो ये देखो ये डेटा आपको नजर आ रहा है, ठीक है। इसके ऊपर आप माउस होवर करो और देखो ये नीचे आपको डेटा नजर आ रहा है। अगर मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ तो यहाँ पे देखो, देखो एक्सेप्ट टर्म्स में आपको क्या दिखा रहा है, यहाँ पे ट्रू दिखा रहा है, देख रहे हो। और देखो टेक्स्ट में हमारे पास नल इसलिए आ रहा है क्योंकि इसको मैंने किसी के साथ बाइंड नहीं किया, मतलब ये वाली जो हमारे पास प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये वाली, इसको मैंने यहाँ पे अपने व्यू के अंदर किसी कंट्रोल के साथ बाइंड नहीं किया। मैंने जस्ट इसको क्यों बनाया था, ताकि मैं इसका जस्ट टेक्स्ट यहाँ पे इस तरह से डिस्प्ले करवा सकूं, ठीक है। क्योंकि असली काम हम यहाँ पे किसके थ्रू करेंगे, यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास डेटा के अंदर ट्रू या फॉल्स वैल्यू आ रही है उसके साथ हम यहाँ पे काम करेंगे, ठीक है। तो देखो अगर मैं यहाँ पे फॉल्स पास करता हूँ, ठीक है, मैं इसको स्टॉप करता हूँ और एक दफा फिर अपनी एप्लीकेशन को रन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब मैं इसको फॉल्स मतलब अनचेक रह के सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो आप इसका रिजल्ट देखना। सबमिट करते हैं, देखो दोबारा ब्रेक पॉइंट पे आया और यहाँ पे आ जाओ डेटा में, और अब यहाँ पे आप देखना एक्सेप्ट टर्म्स में आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे फॉल्स मिल रहा है, ठीक है, समझ में आया। तो इस तरह से क्या कर सकते हो, इस तरह से आप अपने सिंगल checkbox की वैल्यू क्या कर सकते हो, गेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये होता है इसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। तो भाई देखो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अब मैं multiple checkboxes के साथ काम करता हूँ, ठीक है। ये तो सिंगल checkbox के साथ काम किया, अब एक से ज्यादा अगर checkbox हो तो उसके लिए आप कैसे काम करोगे भाई देखो उसके लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे कुछ कोड कमेंट आउट करना है, ठीक है। कौन सा कोड, यहाँ पे देखो ये जो व्यू मॉडल है इसके अंदर ये जो मैंने दो प्रॉपर्टीज बनाई थी, ठीक है, इसको मुझे कमेंट आउट करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरी क्लास को यहाँ से कॉपी करता हूँ और कमेंट आउट कर देता हूँ और इस नेम स्पेस के अंदर दोबारा यही क्लास मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और ये जो दो प्रॉपर्टीज हैं इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, ठीक है। देखो नीचे मैंने क्लास क्यों कमेंट की है, क्योंकि ये वाला जो कोड है वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप इसकी प्रैक्टिस कर सको, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने इसको इस तरह से एम्प्टी छोड़ दिया और फिर आ जाओ अपने कंट्रोलर में। यहाँ पे देखो ये जो मैंने व्यू मॉडल बनाया था, ठीक है, ये वाला जो पूरा कोड है इंडेक्स का, ये जो हमारे पास एक्शन मेथड है, इसको भी मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और कंट्रोल के कंट्रोल सी करके कमेंट आउट करता हूँ, ठीक है। नीचे मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और इसके अंदर ये जो प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, दोनों इसको मैं यहाँ से खाली कर देता हूँ, ठीक है। क्या कर दिया, इसको यहाँ से मैंने बिल्कुल एम्प्टी कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे आ जाओ नीचे जो इसका पोस्ट वर्जन था इसके अंदर से ये वाली जो लाइन है इसको भी मैं यहाँ से क्या कर देता हूँ, कमेंट आउट कर देता हूँ। और अब चलते हैं अपने व्यू के अंदर, ये जो हमारा इंडेक्स का व्यू था इसके अंदर यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास पूरा का पूरा फॉर्म है, ठीक है, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद इसको भी मैं यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ और ऊपर मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और ये वाला जो checkbox था ना, इसका ये जो डिफ था, ये मैं यहाँ से इसको फिलहाल यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ, ठीक है। मतलब सारी चीजें मैंने यहाँ पे कमेंट क्यों की, कमेंट इसलिए किया क्योंकि अब मैं multiple checkboxes के साथ काम कर रहा हूँ। तो भाई अब यहाँ पे देखो हमारे पास एक क्लास मौजूद है यहाँ पे व्यू मॉडल, लेकिन मुझे यहाँ पे एक दूसरी क्लास बनानी है क्योंकि अब मैं यहाँ पे multiple checkboxes के साथ काम कर रहा हूँ। तो भाई यहाँ पे देखो ये जो मॉडल्स का फोल्डर, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाते हैं और यहाँ पे मैं एक और क्लास यहाँ पे ऐड करता हूँ और इस क्लास का जो नाम होगा वो मैं यहाँ पे रखता हूँ checkbox ऑप्शन, ठीक है। क्या नाम रख रहा हूँ यहाँ पे, checkbox ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे आके ऐड के ऊपर क्लिक करते हैं। तो भाई देखो मैंने इसका नाम checkbox ऑप्शन क्यों रखा, क्योंकि ये क्लास हमारे पास एक सिंगल checkbox को क्या करेगी, रिप्रेजेंट करेगी, और इसी को यूज करके मैं क्या करूंगा, multiple checkboxes बनाऊंगा, ठीक है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो इसके अंदर मैं कुछ प्रॉपर्टीज यहाँ पे डिफाइन करता हूँ, ठीक है। पी आर ओ पी लिख के यहाँ पे टैप टैप करते हैं। तो सबसे पहले जो प्रॉपर्टी होगी वो होगी हमारे पास बुलियन, ठीक है, और इसकी जो वैल्यू है उसका मैं नाम यहाँ पे रख देता हूँ, मतलब प्रॉपर्टी का नाम यहाँ पे रख देता हूँ इस चेक, ठीक है। ये इस चेक इसकी ना, इसका नाम हो गया, ठीक है। उसके बाद पी आर ओ पी लिख के यहाँ पे टैप टैप करते हैं और अब यहाँ पे आके इसकी जो डेटा टाइप है वो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग रख देता हूँ, ठीक है। और इसका जो हमारे पास प्रॉपर्टी होगा वो होगा टेक्स्ट, मतलब इसके थ्रू मैं टेक्स्ट डिस्प्ले करवाऊंगा checkbox का, ठीक है। फिर आ जाओ third property P R O P tab tab, और अब यहाँ पे देखो ये जो थर्ड प्रॉपर्टी है ये मैं बना रहा हूँ checkbox की वैल्यू के लिए। भाई आपको पता है कि जब भी आप अपने checkbox का डेटा सबमिट करते हो तो जो भी उसके वैल्यू एट्रीब्यूट के अंदर डेटा होता है वही हमें रिसीव होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे उसके साथ एक्शन परफॉर्म करने के लिए यहाँ पे मैंने ये थर्ड प्रॉपर्टी बनाई, उसका नाम रखा वैल्यू, ठीक है, सही है। तो देखो अब ये जो हमारे पास क्लास है ये एक सिंगल checkbox को रिप्रेजेंट करेगी और सिंगल checkbox के अंदर ये तीन प्रॉपर्टीज हमारे पास अवेलेबल होंगी, ठीक है। तो अब आ जाओ यहाँ पे जो मैंने व्यू मॉडल की क्लास बनाई थी, ठीक है। तो अब मैं इसके अंदर एक प्रॉपर्टी बनाता हूँ, यहाँ पे देखना, और इस प्रॉपर्टी की जो डेटा टाइप होगी वो होगी हमारे पास, यहाँ पे गौर से देखना, list of check box option, list of check box option, ठीक है। और यहाँ पे इस प्रॉपर्टी का जो नाम है वो यहाँ पे मैं रखता हूँ checkboxes, ठीक है। इस प्रॉपर्टी का नाम मैं यहाँ पे रख रहा हूँ checkboxes. मतलब जो व्यू मॉडल के अंदर जो मैंने प्रॉपर्टी बनाई है ये क्या है, list of check box options. इसका मतलब मैं इसके अंदर multiple checkboxes क्या कर सकता हूँ, डिफाइन कर सकता हूँ, ठीक है। तो अब इसी को यूज करके मैं क्या करूंगा, अपने checkboxes क्रिएट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, हमारे जो होम कंट्रोलर है, और ऊपर आ जाओ जहाँ पे मैंने अपना मॉडल डिफाइन किया था, व्यू मॉडल। और इस व्यू मॉडल के अंदर आप देखो कौन सी प्रॉपर्टी डिफाइंड है, यहाँ पे देखो checkboxes जो कि किस टाइप की है, list of check box options, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाओ, देखो व्यू मॉडल के अंदर ये जो मैंने checkbox की प्रॉपर्टी बनाई थी, ठीक है, checkboxes की प्रॉपर्टी बनाई थी ना, इसका यहाँ पे देखो मैं इस तरह से ऑब्जेक्ट पास कर रहा हूँ, और ये किस टाइप का था हमारे पास, list of check box option, ठीक है। नजर आ रहा होगा आपको यहाँ पे list of check box option, ठीक है। और इस तरह से यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट लगा के इसकी मैं यहाँ पे बॉडी स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। ये आ गई इसकी बॉडी, और अब इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ checkbox ऑप्शन, ठीक है, न्यू checkbox ऑप्शन, इसका मैंने ऑब्जेक्ट बनाया। अब यहाँ पे मैं तीन ऑब्जेक्ट्स बनाऊंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे तीन checkboxes चाहिए। तो यहाँ पे देखो ये पहला आ गया। अब इसके अंदर जो हमारे पास पहली प्रॉपर्टी थी जिसका क्या नाम था, यहाँ पे देखो इस चेक, ठीक है। इस चेक के अंदर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ ट्रू, मतलब मैं यहाँ पे कहना चाह रहा हूँ कि जो पहला checkbox होगा ये बाय डिफॉल्ट चेक्ड होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे इसके अंदर ट्रू पास कर दिया। और फिर इसका जो टेक्स्ट होगा, ठीक है, टेक्स्ट के अंदर यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल स्पोर्ट्स के नेम्स यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कहता हूँ क्रिकेट, ठीक है। और उसके बाद इसकी जो तीसरी प्रॉपर्टी थी वैल्यू, उसके अंदर भी यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ क्रिकेट। आप चाहो तो वैल्यू के अंदर वन टू थ्री फोर इस तरह से कोई नंबर भी पास कर सकते हो, लेकिन डबल कोट्स में, ठीक है। तो ये पहला checkbox आ गया। अब यहाँ पे मैं कॉमा लगाता हूँ और इसी को कॉपी करता हूँ इस कोड ब्लॉक को और नीचे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब मैं दूसरा यहाँ पे checkbox बनाता हूँ, यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल कर दिया। और यहाँ पे देखो ये जो इस चेक है इसको मैं कर देता हूँ फॉल्स, मतलब बाय डिफॉल्ट ये अनचेक होना चाहिए। और इसी का जो टेक्स्ट है वो मैं यहाँ से कॉपी करके वैल्यू में पास कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद थर्ड checkbox मैं यहाँ पे बनाता हूँ, ठीक है, और वो होगा फॉर एग्जाम्पल हॉकी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको फॉल्स रखता हूँ और यहाँ पे आके मैं हॉकी डाल देता हूँ टेक्स्ट में, और वैल्यू में भी मैं यहाँ पे क्या डाल देता हूँ, हॉकी। सही। तो इस तरह से मैंने क्या किए, तीन checkboxes बनाए किसके अंदर, यहाँ पे देखो अपने इस मॉडल के वेरिएबल के अंदर। तो अब इस मॉडल को मैं यहाँ पे पास करूंगा अपने इस व्यू को, मतलब इस व्यू को मैंने यहाँ पे रिटर्न किया हुआ है, नजर आ रहा है। इसका मतलब भाई देखो अब ये जो हमारे पास checkboxes है, मतलब ये जो मैंने list of checkbox option बनाए हैं, यहाँ पे भी मैंने तीन बनाए ना, आप चाहो तो पांच बनाओ, दस बनाओ, पंद्रह बनाओ। आपने जस्ट क्या करना है, ये जो इसके ऑब्जेक्ट्स हैं इस तरह से कॉपी पेस्ट करने और उसके अंदर वैल्यूज को असाइन करना है, ठीक है। तो भाई अब देखो ये जो हमारे पास list of checkbox options है, इसको मुझे अपने व्यू में डिस्प्ले करवाना है, ठीक है, इंडेक्स वाले व्यू में डिस्प्ले करवाना है। लेकिन उसके लिए यहाँ पे मैं यूज करूंगा फॉर ईच लूप, ठीक है, फॉर ईच मैं यहाँ पे यूज करूंगा, ठीक है। देखो आपको नजर आ रहा होगा, ये सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, एंटर करता हूँ, तो देखो इसकी पूरी बॉडी आ गई। ये यहाँ से हटा दो, ठीक है। और अब देखो कलेक्शन के अंदर मैं यहाँ पे क्या पास करूंगा, देखो मॉडल, मॉडल डॉट, और ये जो मैंने प्रॉपर्टी बनाई थी ना अपने मॉडल के अंदर कौन सी checkboxes के नाम से, वो मैं यहाँ पे इस तरह से पास कर रहा हूँ। मतलब ये जो व्यू है मैंने कौन से मॉडल के साथ बाइंड करवाया हुआ है, यहाँ पे देखो व्यू मॉडल, और व्यू मॉडल के अंदर यहाँ पे देखो checkboxes आपको नजर आ रहे हैं, जिसके अंदर यहाँ पे देखो मैंने तीन checkboxes इस तरह से यहाँ पे सेट करवाए हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे आ जाओ, अब यहाँ पे इस फॉर ईच के अंदर मैं अपने checkbox का वो जो बूटस्ट्रैप का checkbox था वो मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट करता हूँ। तो दोबारा चलते हैं, यहाँ पे आ जाओ, देखो यही वाला जो कोड है इसी को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और कॉपी करके मैं यहाँ पे ले आता हूँ और फॉर ईच के अंदर यहाँ पे मैं इस तरह से पास कर देता हूँ और कंट्रोल के कंट्रोल डी करके यहाँ पे मैंने इसको ब्यूटीफाई कर दिया। और अब देखो यहाँ पे मुझे किस तरह से काम करना है, देखो ये जो इसके एट्रीब्यूट्स हैं उसको यहाँ पे मैं इस तरह से यहाँ पे पास कर देता हूँ, ठीक है, अलग अलग लाइन में ले आता हूँ ताकि ये थोड़ा सा सेपरेट हो जाए। तो यहाँ पे देखो ये जो मैंने फॉर ईच लूप बनाया है, देखो ये क्या करेगा, हमारे मॉडल के जितने भी checkboxes हैं उसको वन बाय वन कहाँ पे गेट करेगा, आइटम के अंदर। बल्कि मैं क्या काम करता हूँ, ये जो आइटम है ना मैं इसका नाम रख देता हूँ checkbox, ठीक है, क्योंकि मैंने क्या बताया तीन checkboxes है ना, वन बाय वन उनका डेटा यहाँ पे आएगा और उसको मैं अपने इस checkbox के अंदर यहाँ पे बाइंड करवा के उसको मैं लूप थ्रू करवाऊंगा। तो देखो अब वैल्यू के अंदर यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ, यहाँ पे देखो ये जो checkbox है वेरिएबल फॉर ईच लूप का, ठीक है, checkbox और यहाँ पे डॉट लगा के वो जो वैल्यू की एट्रीब्यूट था ना, वैल्यू की प्रॉपर्टी थी, वो मैं यहाँ पे इस तरह से पास कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे देखो जो आईडी है वो आईडी मैं कैसे जनरेट करूंगा देखना, ठीक है, यूनिक आईडी होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ checkbox अंडरस्कोर और फिर यहाँ पे दोबारा मैं यहाँ पे इस तरह से देखो checkbox डॉट वैल्यू में इस तरह से यहाँ पे पास कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो मुझे इसका नेम एट्रीब्यूट सेट करना है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका नेम मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल स्पोर्ट्स, ठीक है।
स्पोर्ट्स यहाँ पे मैंने इसको क्या कर दिया, सेट कर दिया। क्योंकि भाई देखो ये जो हमारे पास जितने भी checkboxes बनेंगे ना, उन सबके checkbox का जो नेम है वो सेम रहना चाहिए। और जब मैं इसको सबमिट करूंगा अपने सारे checkboxes के अंदर जो भी मैं checkbox सिलेक्ट करूंगा और सबमिट करूंगा तो डेटा कहाँ जाएगा, यहाँ पे देखो व्यू मॉडल के पास। तो व्यू मॉडल के अंदर यहाँ पे मैं एक प्रॉपर्टी डिफाइन कर देता हूँ, पी आर ओ पी लिख के टैप टैप करते हैं, और ये होगी हमारी लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग। क्या होगी यहाँ पे देखो, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग होगी, और इसका जो नाम है वो नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ, देखो स्पोर्ट्स, ठीक है। क्या नाम रख रहा हूँ, देखो वही नाम रख रहा हूँ जो यहाँ पे मैंने अपने checkboxes को नेम दिया था ना। यहाँ पे आ जाओ, देखो checkboxes को नेम क्या दिया था, स्पोर्ट्स। तो यहाँ पे जो मैंने प्रॉपर्टी बनाई अपने व्यू मॉडल के अंदर, उसका नाम भी मैंने क्या रखा है, स्पोर्ट्स। क्योंकि भाई देखो जब मैं अपना डेटा सबमिट करूंगा, मतलब checkboxes को सिलेक्ट करके जब मैं सबमिट करूंगा, तो वो जो checkboxes सिलेक्ट हुए हैं ना, उनको रिसीव करने के लिए यहाँ पे मैंने ये वाली प्रॉपर्टी बनाई है, मतलब इसके साथ मैंने उनको बाइंड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट हमारे पास जो एट्रीब्यूट है वो है चेक्ड, ठीक है। चेक्ड, और चेक के अंदर यहाँ पे मैं क्या पास करता हूँ, देखो मैं कहता हूँ ये जो हमारा at the rate check box है, ठीक है, checkbox, और इसके अंदर मैंने एक प्रॉपर्टी बनाई थी ना जिसका मैंने क्या नाम रखा था, इस चेक। इस चेक्ड आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। checkbox ऑप्शन के अंदर देखो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है इस चेक्ड, और इसके अंदर यहाँ पे देखो जो मैंने वैल्यूज पास की थी, देखो क्रिकेट को मैंने ट्रू किया था, बाकी ये जो हमारे पास फुटबॉल है और ये जो हॉकी है इसको मैंने क्या किया था, फॉल्स किया था, मतलब अनचेक किया था, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाओ, और फिर देखो यहाँ पे जो हमारे पास checkbox ऑप्शन के अंदर यहाँ पे देखो मैंने एक टेक्स्ट की प्रॉपर्टी भी बनाई थी, तो उसको मैं यहाँ पे इस तरह से बाइंड कर देता हूँ। देखो मैं यहाँ पे कहता हूँ जो हमारे पास at the rate check box है, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे मैंने एक प्रॉपर्टी बनाई थी टेक्स्ट, जिसके अंदर मैंने अपने checkboxes का टेक्स्ट डिफाइन किया था, तो वो यहाँ पे मैंने इसको इस तरह से बाइंड कर दिया, ठीक है। और अब यहाँ पे देखो नीचे आपको सबमिट का बटन नजर आ रहा है, ठीक है। तो जैसे ही सबमिट करूंगा तो यहाँ पे आ जाओ, ये जो हमारा होम कंट्रोलर है इसके अंदर मैंने यहाँ पे देखो ये H T T P post version बनाया हुआ है, और यहाँ पे देखो ये जो मैंने व्यू मॉडल बनाया हुआ है डेटा, मतलब जब मैं अपने multiple checkboxes को सबमिट करूंगा उसका डेटा सिलेक्ट करके, तो उसका डेटा यहाँ पे हमें रिसीव होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके अपनी एप्लीकेशन को रन करता हूँ और इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो आपको रिजल्ट नजर आ रहे हैं, तीन checkboxes हैं आपके पास, और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे देखो क्रिकेट को मैंने ट्रू किया था इसलिए वो पहले से चेक्ड है, मतलब देखो बिल्कुल सही तरह से हमारे पास ये checkboxes यहाँ पे क्या हुए हैं, जनरेट हुए हैं। तो भाई देखो इसका ना मैं एक लेबल भी सेट कर देता हूँ यहाँ टॉप पे, ठीक है। अपने व्यू के अंदर आते हैं इंडेक्स में, यहाँ टॉप पे आते हैं जो फॉर ईच लूप है इससे पहले यहाँ पे मैं एक लेबल भी सेट कर देता हूँ, ठीक है, लेबल सेट कर देता हूँ, और इसके अंदर यहाँ पे मैं कह देता हूँ sports you like, sports you like, ठीक है। सिंपल यहाँ पे मैंने लिख दिया स्पोर्ट्स यू लाइक, वो लगा देते हैं यहाँ पे। और भाई यहाँ पे देखो अब ये जो हमारे पास H T T P post version था इंडेक्स का, यहाँ पे अब मैं ब्रेक पॉइंट लगाता हूँ और इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से यहाँ पे ये काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके दोबारा अपनी एप्लीकेशन को रन करते हैं।
ठीक है, तो एप्लीकेशन रन हो चुकी है। और यहाँ पे देखो अगर मैं क्रिकेट और हॉकी को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, दो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किए, फुटबॉल को मैंने सिलेक्ट नहीं किया, तो देखो अब जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखो हमारे जो H T T P post version है ये चलेगा, मतलब रिक्वेस्ट इसके पास आएगी। और यहाँ पे देखो जो डेटा है इसके ऊपर माउस लेके जाओ, यहाँ पे देखो डेटा को मैं एक्सपेंड करता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स की प्रॉपर्टी के अंदर यहाँ पे देखो आपको व्यू काउंट क्या नजर आ रहा है, देखो टू, मतलब दो चेक बॉक्सेस मैंने सिलेक्ट किए थे, कौन कौन से, एक हॉकी था और एक क्रिकेट था, देख रहे हो। तो बिल्कुल सही तरह से यहाँ पे हमें रिसीव हो रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है, और अपनी एप्लीकेशन को दोबारा रन करता हूँ और इस दफा मैं तीनों चेक बॉक्सेस सिलेक्ट करता हूँ तो इसका रिजल्ट देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो अब मैं क्रिकेट को भी सिलेक्ट करता हूँ, फुटबॉल को भी सिलेक्ट करता हूँ, हॉकी को भी, और यहाँ पे सबमिट करते हैं। तो देखो जैसे ही सबमिट किया यहाँ पे देखो ब्रेक पॉइंट यहाँ पे आया और यहाँ पे देखो डेटा, डेटा के अंदर मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ, ये देखो स्पोर्ट्स आपको नजर आ रहा है। और अब देखो इसके अंदर कितने हमारे पास चेक बॉक्सेस सिलेक्ट हुए हैं, काउंट क्या दिखा रहा है थ्री, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी। तो जब हमारे पास ये चेक बॉक्सेस इस तरह से यहाँ पे गेट हो गए तो अब मैं इसको गेट करके चाहे डेटाबेस में स्टोर करवाऊं या फिर मैं इसको व्यू बैग या टेम्प डेटा में पास करके किसी दूसरे व्यू में डिस्प्ले करवा दूं, तो ये सारा काम मैं यहाँ पे इस तरह से कर सकता हूँ सिंगल और मल्टीपल चेक बॉक्सेस के साथ। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो इस लेक्चर के अंदर कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor.